Hello everyone, welcome back to this channel Padhaku Log. My name is CS Payal Popli and हम पढ़ रहे थे class 12th का Business Studies का एनसीईआरटी बुक। इसमें हम तीन चैप्टर्स ऑलरेडी पढ़ चुके हैं और Previous Video से हमने शुरू किया है चैप्टर नंबर 4 जो कि है प्लानिंग। अगर किसी भी स्टूडेंट ने कोई भी वीडियो स्किप की है तो प्लेलिस्ट का लिंक लिखा हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाके देख लीजिए। चलिए, सो Previous Video में हमने प्लानिंग का मतलब समझा कि एग्जैक्टली इसका मतलब होता क्या है, और आज की इस वीडियो में हम समझेंगे कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन इतनी शिद्दत से ये पर्टिकुलर एक्टिविटी क्यों करती है, मतलब उनको ऐसा क्या मिलता है। सो बेसिकली हम पढ़ने वाले हैं IMPORTANCE OF PLANNING. ये कुछ पॉइंट्स में बाइफर्केटेड है तो हर एक पॉइंट को हम अच्छे से पढ़ेंगे क्योंकि केस स्टडी से काफी सारे क्वेश्चंस आते हैं यहाँ पे। ओके, सो एग्जाम्पल्स की मदद से सारे पॉइंट्स पढ़ लेते हैं एंड शुरू करते हैं इस वीडियो को। सी, फर्स्ट पॉइंट है आपका कि planning provides direction. Second, it says planning reduces the risk of uncertainty, planning reduces overlapping and wasteful activities, planning promotes innovative ideas, planning facilitates decision making, planning establishes standards for controlling. अब हम समझना शुरू करते हैं इस पॉइंट के साथ और एग्जाम्पल हम वही कंटिन्यू करने वाले हैं जो हमने Previous Video में पढ़ा था, that was Goa का एग्जाम्पल। मतलब आप अपने दोस्तों के साथ गोवा ट्रिप के लिए जाने वाले हैं जिसके लिए आप कर रहे हैं प्लानिंग। तो अब हम सारे इंपॉर्टेंस को इसी ट्रिप से रिलेट करते हुए पढ़ेंगे। अब यहाँ से आपको ये तो समझ में आ ही गया होगा कि अगर आपने Previous Video नहीं देखी है तो पहले जाके वो देख लो, क्योंकि वो नहीं देखी होगी तो ये नहीं समझ में आएगी। ठीक है, चलो। Okay, so it says planning provides direction. अब कोई इंसान है जो रहता है दिल्ली में, ठीक है, जो कहाँ रहता है, दिल्ली में रहता है। हमें इंडिया का मैप पता है कि इंडिया में दिल्ली यहाँ लोकेटेड है, गोवा यहाँ लोकेटेड है। तो अगर दिल्ली से किसी इंसान को गोवा आना पड़ेगा तो उसे कैसे आना होगा, साउथ की साइड, मानते हैं कि नहीं? सो, दिल्ली से अगर किसी इंसान ने सोचा है कि मुझे गोवा जाना है तो उसे कहाँ आना पड़ेगा, साउथ में आना पड़ेगा। अब अगर इस इंसान ने प्लानिंग की ही नहीं होती, इसने देखा ही नहीं होता रास्ता गोवा का, इसको पता ही नहीं होता कि इसे एग्जैक्टली गोवा जाना है, तो ये कहीं पे भी भटक रहा होता, किसी भी डायरेक्शन में जा रहा होता। बट क्योंकि अब इसे पता है कि इसे गोवा ही आना है, गोवा आके एंजॉय करना ही इसका ऑब्जेक्टिव है, और इसने पूरी प्रॉपर प्लानिंग करी है अपनी तरफ से, तो इसको अंदाज़ा रहेगा कि इसे कौन सी वाली डायरेक्शन में मूव करना है।
मतलब ऐसे भी डायरेक्शन का कोई लिटरल मीनिंग नहीं लेना है आपने कि भैया हाँ पथ का प्रदर्शन करवा दिया, नहीं, ऐसा नहीं है। बेसिकली आपको पता होता है कि आपका नेक्स्ट मूव क्या रहेगा। क्यों? क्योंकि आपने प्लानिंग की है। आप किसी भी चीज़ की प्लानिंग करते हैं तो आपको पता होता है कि एग्जैक्टली आपको अगली चाल क्या चलनी है। मैंने सोचा मुझे सीएस बनना है तो मैंने ट्वेल्थ के बाद सीजीट दिया, उसके बाद उसका एग्जीक्यूटिव लेवल दिया, उसके बाद उसका प्रोफेशनल लेवल दिया। कैसे कर पाई मैं? क्योंकि मुझे पता था मुझे कहाँ पहुँचना है और मैंने उसके लिए प्रॉपर प्लानिंग की थी। अब अगर मुझे नहीं पता होता पहले प्लेस पे कि मुझे सीएस करना है और दूसरे प्लेस पे मैंने प्लानिंग भी नहीं की होती कि कैसे करनी है, कहाँ से कोचिंग लेनी है, कैसे पढ़ना है, कौन सी बुक रेफर करनी है, तो क्या मैं सीएस तक पहुँच पाती? मतलब सीएस बन पाती? नहीं बन पाती। मुझे पता ही नहीं होता मेरा नेक्स्ट मूव क्या होने वाला है। सो, ये बोलते हैं कि जब हम प्रॉपर प्लानिंग करते हैं तो हमें पता होता है हमारा नेक्स्ट मूव, नेक्स्ट डायरेक्शन क्या रहने वाला है, और हम कभी भी ऐसे नहीं होते कि बीच में खड़े हुए हैं, पता नहीं है किधर जाना है, क्या करना है, लाइफ कहाँ जा रही है, ऐसा नहीं होता कभी भी, ठीक है। इसलिए बोला जाता है हमेशा कि प्लान्ड वे में चलिए। जब भी कोई इंसान प्लान्ड वे में चलता है तो वो कभी भी दिशाहीन नहीं होता है। It says by stating in advance how work is to be done, planning provides direction for action. पहले से ही एडवांस में बता देना कि काम करना कैसे है, उससे आपको डायरेक्शन मिल जाती है एक्शन के लिए कि भाई आपको पता होता है नेक्स्ट एक्शन आपका क्या रहने वाला है। और plus planning ensures that the goals और objectives are clearly stated so that they act as a guide for deciding what action should be taken in which direction. क्योंकि प्लानिंग में सबसे पहला काम ही यही आता है कि ऑब्जेक्टिव सेट करने होते हैं, गोल सेट करने होते हैं। अब हमें पता है कि हमारा गोल क्या है, तो हम अपना नेक्स्ट मूव वैसा ही रखेंगे ना जो हमें उस गोल के टूवर्ड्स लेके जाएगा, उसके पास लेके जाएगा। तो इसलिए प्लानिंग इस तरीके से भी इंपॉर्टेंट होती है। दोनों चीज़ें याद रखना, पहले से ही डिसाइड करना कि कैसे पहुंचना है उस लेवल तक, और दूसरा ऑब्जेक्टिव्स पहले से सेट करने, दोनों की मदद से हम कहीं ना कहीं डायरेक्शनलेस कभी नहीं होते हैं। चलिए नेक्स्ट है planning reduces the risk of uncertainty. देखो, तुम्हें गोवा जाना था, ठीक है, बहुत बढ़िया, जाओ। क्या तुम गोवा में प्रिडिक्ट कर सकते हो कि कल फ्लड आने वाली है कि नहीं आने वाली है? बताओ, क्या तुम प्रिडिक्ट कर सकते हो कि गोवा में कल फ्लड आने वाली है कि नहीं आने वाली है? आंसर है नहीं कर सकते। फ्यूचर किसी ने नहीं देखा, ना हम कोई ज्योतिष है ना कोई बाबा है कि हम पहले से ही बता पाएंगे कि फ्यूचर में क्या होने वाला है। लेकिन ये बोलते हैं कि जब आप प्लानिंग कर रहे होते हो ना, तो आप एडवांस में हर चीज के बारे में सोचते हो अब ऐसे ही रैंडमली सोच लेते हो क्या? नहीं, आप फोरकास्टिंग करते हो, मतलब आप फ्यूचर को पहले से प्रिडिक्ट करने की कोशिश करते हो। कैसे करते हो? आज जो डेटा है उसे कलेक्ट करके। जैसे तुम्हें नहीं पता कि कल गोवा में फ्लड आ सकती है कि नहीं आ सकती है, लेकिन तुम पूरे महीने का गोवा का जो बीचेस का लेवल है वो चेक कर सकते हो कि कब ऊपर गया, कब नीचे आया, कब ऊपर गया, कब नीचे आया। इसकी मूवमेंट से आप थोड़ा सा अंदाज़ा तो लगा सकते हो। जैसे तुमने देखा कि हर रोज़ ये लेवल क्या हो रहा था, इंक्रीज हो रहा था। तो अब यहाँ तुम, मैं मानती हूँ नहीं श्योरिटी के साथ बोल सकते कि कल गोवा में फ्लड आएगा कि नहीं आएगा, बट एटलीस्ट तुम्हें थोड़ा सा ये अंदाज़ा तो लग सकता है ना कि वाटर लेवल बढ़ रहा है, तो देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि हाँ फ्लड आ सकती है। सो ये बोलते हैं कि प्लानिंग से कहीं ना कहीं अनसर्टेनिटी का रिस्क थोड़ा सा कम हो जाता है। आपके दिमाग में ये चीज़ रहेगी कि माइट भी फ्लड आ सकती है, तो you will be prepared for it कि भाई अगर आ जाती है तो हम क्या करेंगे उस सिचुएशन में। आप पहले से अपनी तरफ से प्रिकॉशंस लेके चलेंगे ना इस चीज़ के लिए। सो, क्योंकि प्लानिंग में फोरकास्टिंग होती है, फ्यूचर को एंटिसिपेट करते हैं, हम पहले से सोच विचार करते हैं, उसके बारे में प्रिडिक्ट करने की कोशिश करते हैं और उसके लिए हम काफ़ी रिसर्च वगैरह भी करते हैं। ऐसे ही नहीं कि भैया इत्तू बित्तू करके हमने प्रिडिक्ट कर लिया कि इस पे हमारा उंगली रुका है तो हाँ बस यही होगा, नहीं, हम प्रॉपर रिसर्च के साथ प्रिडिक्शन करते हैं। So it says planning is an activity which enables a manager to look ahead and anticipate changes. यहाँ पे मैनेजर क्या करता है, मैनेजर आगे की तरफ देखता है और चेंजेस को पहले से ही एंटिसिपेट करता है, मतलब पहले से ही उसके बारे में थोड़ा सा जागरूक होना शुरू कर देता है। By deciding in advance the task to be performed, planning shows us the way to deal with changes and uncertain events. Changes और इवेंट्स को आप बदल नहीं सकते हो, आप किसी भी चीज़ को बदल नहीं सकते हो, फ्यूचर में जो आने वाला है वो तो आने ही वाला है, लेकिन क्योंकि आपको पहले से ही उसके बारे में पता चल जाता है कि ये चीज़ आ सकती है शायद, तो आप अपनी तरफ से प्रिकॉशन ज़रूर ले सकते हो या आप पहले से ही उसके लिए तैयारी ज़रूर करके रख सकते हो। सो ये हो गया आपका second point, planning reduces the risk of uncertainty. Uncertainty का मीनिंग क्या होता है? इसका मीनिंग होता है कि हमें नहीं पता फ्यूचर में क्या हो सकता है, फ्यूचर इज अनसर्टेन, हम कुछ नहीं बोल सकते सर्टेनिटी के साथ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है planning reduces overlapping and wasteful activities. अब देखो, तुम पांच दोस्तों का ग्रुप था जो कि जाने वाला था गोवा, ठीक है। तुमने पांचों दोस्तों में सबको बता दिया कि भाई तुम्हें बॉक्सर्स लेके आने हैं, तुम्हें स्पोर्ट्स इक्विपमेंट्स लेके आने हैं, तुम्हें होटल का वो देखना है पूरा कि होटल रूम बुक हो गए हैं, टाइम से मिल जाएंगे, चेक इन चेकआउट टाइम वगैरह सब कुछ देखना है। और इसको तुमने ये काम दे दिया था कि तुम टिकट्स मैनेज करोगे प्लेन की, ट्रेन की, जैसे भी रहेगी। और इसको तुमने काम दे दिया था खाने का कि भैया खाने की मैनेजमेंट तुम्हारी रहेगी। अब सबका पहले से ही सॉर्टेड है किसको क्या काम करना है, किसको क्या काम नहीं करना। अब इससे फ़ायदा क्या होगा? और ये सारा काम तुमने किया किसमें? ये सारा काम तुमने किया प्लानिंग में। प्लानिंग में तुमने पूरा डिसाइड कर लिया पहले से ही किसको क्या काम देना है, क्या रहेगा, किसका क्या फोर्टे एंड ऑल एवरीथिंग।
अब जब एक्चुअली एक्टिविटी करने के लिए आओगे तो ये बॉक्सेस लेके आएगा, बस इसका काम खत्म। ये स्पोर्ट्स इक्विपमेंट्स लेके आएगा, ये होटल वाले काम देखेगा, ये टिकट्स वाला काम देखेगा और ये खाने वाला काम देखेगा। ऐसा नहीं होगा कि दो लोग खाने वाला काम देख रहे हैं, ये भी खाना ले आया, ये भी खाना ले आया, अब खाना ज़्यादा हो गया, पता लग रहा है आधे से ज़्यादा खाना वेस्ट हो रहा है। और होटल वाला काम किसी ने किया ही नहीं था, पता लगा वहाँ जाके हमें चेक इन चेकआउट टाइम ही बिल्कुल ऑड लग रहा है, मतलब हमें दस घंटे वेट करने पड़ रहे हैं, पाँच घंटे वेट करने पड़ रहे हैं। स्पोर्ट्स इक्विपमेंट वाला ये बोला अरे मेरे को लगा ये लाने वाले, मेरे को लगा ये लाने वाला, इसलिए कोई भी नहीं लेके आया। तो ऐसा हॉच-पॉच नहीं होता, सेम इंसान दो काम या फिर दो इंसान सेम काम नहीं कर रहे होते, एक्टिविटीज़ की ओवरलैपिंग नहीं होती, वेस्टेज नहीं होती, wasteful activities भी नहीं होती हैं। क्यों? क्योंकि सब कुछ बहुत सॉर्टेड रहता है, सबको पता होता है किसका क्या काम है, किसको क्या करना है। प्लानिंग में हर एक चीज़ पे डिसीजन ऑलरेडी ले लिया गया होता है। So it says planning serves as a basis of coordinating the activities and efforts of different divisions, departments and individuals. Organization में अगर पहले से ही प्लानिंग करके रखो, एक्टिविटीज़ में कोऑर्डिनेशन आता है, different different departments, different different individuals, divisions को सबको पता होता है कि उसको क्या करना है, क्या नहीं करना, कौन सी एक्टिविटी करनी है, कौन सी नहीं करनी है, कौन सी एक्टिविटी दूसरे डिपार्टमेंट का काम है, कौन सी मेरे डिपार्टमेंट का काम है। इससे कंफ्यूजन और मिसअंडरस्टैंडिंग खत्म होती है, सब कुछ क्लियरली सबको पता होता है, क्लैरिटी रहती है थॉट्स में और कोई इंटरप्शंस नहीं रहते हैं। ठीक है, सो ये है नेक्स्ट आपका इंपॉर्टेंस किसका, प्लानिंग का। चलिए अब बात करते हैं Planning promotes innovative ideas. अब देखो मैंने तुम्हें पहले ही बताया था प्लानिंग दिमाग का खेल है। कोई भी एक ऐसा इंसान प्लानिंग नहीं करता, कर सकता जिसके पास दिमाग कम हो। अब दिमाग का भी बस ऐसा ही नहीं कि सिंपल सा खेल है, इनोवेटिव आइडियाज लाने पड़ते हैं आपको। यहाँ पे, यहाँ पे आपकी क्रिएटिविटी इस्तेमाल होती है। आपको ये देखना होता है कि कौन से काम से आपका क्या बनेगा, कौन से काम से आपका क्या बिगड़ सकता है। हर चीज़ के प्रोज देखने होते हैं, हर चीज़ के कॉन्स देखने होते हैं। ये करेंगे तो इससे क्या फ़ायदा मिलेगा, अगर ये करेंगे तो इससे क्या नुकसान हो सकता है। तो ये सारी चीज़ों के लिए ना आपको बहुत ज़्यादा, और ऑब्वियसली आपको फ्यूचर में भी फोरसी करके देखना है, फोरकास्टिंग करनी है, तो इन सब चीज़ों के लिए ना थोड़ा सा इनोवेटिव आइडियाज़ वाला दिमाग लगता है। Since planning is the first function of management, new ideas can take the shape to concrete plans. ये बोलते हैं क्योंकि बाकी सब फंक्शंस के लिए, जैसे कि ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग, इन सब के लिए प्लानिंग एक बेस है। जैसा प्लानिंग होगा बाकी के फंक्शंस भी वैसे चलेंगे। वो बोलते हैं ना पहला कदम जैसा रखा जाए बाकी के कदम भी बिल्कुल वैसे ही होते हैं, इसलिए हमेशा मेक श्योर करो कि तुम्हारा पहला कदम बहुत सही हो, राइट। तो वही है, प्लानिंग आपका पहला कदम है। अगर ये बहुत अच्छे तरीके से रखा गया तो बाकी के कदम तो फिर तुम्हारे लिए केक वॉक हो जाएंगे। सो, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की ग्रोथ और प्रॉस्पेरिटी प्लानिंग पे ही डिपेंड करती है, क्योंकि अगर प्लानिंग कॉन्क्रीट होगी, प्लानिंग बहुत ज़्यादा सॉलिड होगी, तो एक्शन एग्जीक्यूशन तो स्ट्रांग हो ही जाएगा, ऐसा माना जाता है।
नेक्स्ट है आपका Planning facilitates decision making. अब भाई देखो, गोवा जाना था, गोवा में 10 होटल्स हैं, ठीक है, चलो यहाँ पे 10 नहीं बनाते, 5 बना लेते हैं, ठीक है, 5 होटल्स हैं। अब इन 5 में से कौन से वाले होटल में हमें एग्जैक्टली रहना है, ये कैसे तुमने पता लगाया? तुमने हर होटल के प्रोज एंड कॉन्स देखे, तुमने हर होटल की स्पेशलिटी देखी, वहाँ की बुरी चीज़ें देखी, रिव्यूज़ पढ़े, और फिर तुम्हें पता लगा कि ये वाला जो होटल है ना ये बेस्ट है इन एवरी वे, इसके प्रोज सबसे ज़्यादा है, कॉन्स कब सबसे कम है, तो तुमने डिसाइड कर लिया कि हाँ हम इसी होटल में स्टे करने वाले हैं। गोवा में बहुत सारे बार्स थे, तुमने कैसे पता लगा कौन से वाले बार में तुम्हें जाना है? तुमने अगेन सेम चीज़ की, प्रोज एंड कॉन्स देखे। गोवा में बहुत सारी बीचेस थी, तुमने कैसे पता लगाया कौन से वाली बीच पे तुम्हें सबसे पहले जाना है? अगेन प्रोज एंड कॉन्स देखे, मतलब तुमने एनालाइज किया। अब हर चीज़ में तुम नोटिस कर रहे हो कि तुम्हें ऑप्शंस मिल रहे हैं और उन ऑप्शंस में से तुम एक चीज़ सेलेक्ट कर रहे हो on the basis of pros and cons. तो यही तो होता है प्लानिंग का काम। प्लानिंग में बेसिकली decision making होती है, मतलब आप डिसाइड करते हो। ये डिसाइड आप ऐसे ही रैंडमली नहीं कर लेते कि इंकी पिंकी पोंकी कर रहे थे और हमने जिस पे ही हमारा वो लास्ट फिंगर रुका हमने उसको चूज कर लिया। No, we analyzed everything, we saw the pros and we saw the cons, and then उसके बाद जो चीज़ सबसे ज़्यादा प्रोज और सबसे कम कॉन्स अपने अंदर होल्ड कर रही होगी हमने उसको डिसाइड कर लिया कि हाँ हम इसी के साथ जाना चाहते हैं। तो planning helps the manager to look into future and make a choice from amongst various alternative courses of action. Planning में बेसिकली मैनेजर क्या करता है, फ्यूचर में देखता है, फोरसी करता है और जो भी ऑल्टरनेटिव्स अवेलेबल होते हैं उनमें से जो बेस्ट वन होता है उसको चूज करता है। The manager has to evaluate each alternative and select the most viable proposition. Manager ऐसे ही रैंडमली किसी भी ऑप्शन को चूज नहीं कर लेता, वो सबको पहले इवैल्यूएट करता है। जैसे कि मैंने तुम्हें बताया कि प्रोज और कॉन्स चेक किए जाते हैं, उसके बाद ही आप सेलेक्ट करते हो कि आपको कौन से वाली चीज़ के साथ आगे बढ़ना है, ठीक है। और इस चीज़ के बारे में और ज़्यादा अच्छे तरीके से बात करेंगे जब हम प्लानिंग प्रोसेस पे पहुंचेंगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट है planning establishes standards for controlling. देखो कंट्रोलिंग में बेसिकली क्या होता है, कंट्रोलिंग में हमने जो सपने देखे होते हैं और एक्चुअली हमने जो अचीव किया है उन दोनों का गैप देखा जाता है। जैसे अगर हमने बोला कि हमें ट्वेल्थ क्लास में 98% लाना है, ठीक है, और ट्वेल्थ क्लास में एक्चुअली हमारे आए 70%, तो 98 और 70 में दोनों में डिफरेंस क्या है, गैप कितना है, वो हमें कंट्रोलिंग से पता चलता है। तो कंट्रोलिंग में हम बेसिकली क्या करते हैं, हम जो स्टैंडर्ड्स हम सेट किए हुए हैं, जो ऑब्जेक्टिव्स हमने फिक्स किए हैं, उसके साथ एक्चुअल परफॉर्मेंस को कंपेयर करते हैं।
अब ये जो स्टैंडर्ड सेट करने वाली बात होती है या ऑब्जेक्टिव सेट करने वाली बात होती है, ये कहाँ होती है? ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ, ये प्लानिंग में होती है। प्लानिंग का फर्स्ट स्टेप ही यही रहता है कि इसमें ऑब्जेक्टिव सेट किए जाते हैं, इसमें सपने दिखाए जाते हैं, गोल सेट किए जाते हैं, एम सेट किए जाते हैं कि हमें पहुँचना कहाँ है। सो, प्लानिंग में ऑब्जेक्टिव सेट किया, कंट्रोलिंग में आगे चल के एक्चुअल परफॉर्मेंस के साथ उसको कंपेयर कर लिया, तो कहीं ना कहीं ऐसा बोला जा सकता है कि बिना प्लानिंग के कंट्रोलिंग पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अगर आपने ऑब्जेक्टिव सेट नहीं किया होगा तो आप एक्चुअल परफॉर्मेंस को कंपेयर किससे करोगे। So it says planning involves setting of goals. The entire managerial process is concerned with accomplishing predetermined goals through planning, organizing and staffing, directing and controlling. Planning provides the goals or standards against which actual performance is measured by comparing actual performance with the standard manager. So basically जो भी मैंने आपको पढ़ाया वो सारा यहाँ पे लिखा हुआ है, पढ़ लीजिएगा। एंड दैट्स इट. सिर्फ इतना ही पॉइंट्स थे आपके इम्पोर्टेंस में। मैं आपको फटाफट रिवाइज कराऊं तो प्लानिंग प्रोवाइड्स डायरेक्शन। प्लानिंग की वजह से हमें पता होता है कि हमें नेक्स्ट मूव कौन सी डायरेक्शन में रखना है, किस तरीके से रखना है, कहाँ जाना है। प्लानिंग कहीं ना कहीं फोरकास्टिंग करती है, फ्यूचर में पीप इन करने की कोशिश करती है, जिसकी वजह से हमें अंदाज़ा मिल जाता है कि क्या-क्या बड़ी चीज़ें, बड़ी इवेंट्स, बड़े चेंजेस हमारे सामने आ रहे हैं और हम पहले से ही उसके लिए प्रिपेयर हो सकते हैं। प्लानिंग की वजह से कहीं ना कहीं हर एक इंसान को पता चल जाता है उसको क्या काम करना है, उसको कितना काम करना है, कौन सा डिपार्टमेंट उसके अंदर आता है, कौन सा डिपार्टमेंट उसके अंदर नहीं आता। उसको दो इंसान कभी भी सेम काम नहीं कर रहे होते, मतलब wasteful activities नहीं हो रही होती है। प्लानिंग में क्योंकि दिमाग का खेल है तो थोड़ा बहुत innovative ideas से आपको काम चलाना पड़ता है। प्लानिंग में decision making होती है, आपको बहुत बार अलग-अलग ऑल्टरनेटिव्स में से एक वाला पॉइंट सेलेक्ट करना पड़ता है। प्लानिंग कंट्रोलिंग के लिए स्टैंडर्ड्स बिल्ड करता है जो कि कंट्रोलिंग में एक्चुअली आगे जाके इस्तेमाल होते हैं। And that's it. I hope आपको ये वीडियो बहुत अच्छे तरीके से समझ में आई होगी। अगर ऐसा है तो लाइक का बटन दबा दीजिए, दोस्तों के साथ इसे शेयर कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइएगा और वो बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा सो दैट Next Video जो भी आने वाली हो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। इसी के साथ अगर आपको नोट्स चाहिए 12th क्लास के Business Studies के तो वो आप ले सकते हैं व्हाट्सएप वाले नंबर से जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन्ड है। एंड साथ ही साथ अगर आपको कोई भी डाउट है 12th क्लास के Business Studies से रिलेटेड तो आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। That's it. Thank you so much for watching this video.